हाय गाइस, आज हम बनाएंगे आटे और दूध से gulab jamun. Recipe बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग को पता है कि मैं किसी भी recipe की शुरुआत एक अच्छे थॉट से करती हूँ। अपने दिन की शुरुआत कुछ मीठे से करनी चाहिए। आज हम बनाने वाले हैं gulab jamun, या यूँ कह लीजिए kalajamun। हम दोनों मिक्स करके बनाएंगे। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, खाने में और यमी है। आप इसका एक एक ट्रिक देखिए और उसी तरीके से बनाइएगा, यकीन मानिए बहुत tasty होता है। Gulab jamun बनाने के लिए पहले एक पैन में हम आधा लीटर दूध लेंगे और फिर इन्हें कंटिन्यू स्टर करेंगे। इनका हमें मावा बनाना है। जब हमारा मावा रेडी होगा तो उसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल थिक नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी पतली होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। इसमें हम थोड़ा सा कार्डमम पाउडर यानी कि हरी वाली इलायची ऐड करेंगे। देखिए कंसिस्टेंसी बिल्कुल थिक होने वाली है। बस इन्हें कंटिन्यू एक से डेढ़ मिनट स्टर करेंगे। इस स्टेज पे हमें गैस ऑफ करना है और हमें इसे कंटिन्यू चला कंटिन्यू चलाने के बाद हमें एक प्लेट में ट्रांसफ़र करना है और इन्हें कम्प्लीटली ठंडा होने देना है। उसको करेंगे हम साइड में। एक हम पैन लेंगे। हम चाशनी बनाने के लिए दो कप चीनी और एक बड़ा कप पानी लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा लेमन जूस भी ऐड करेंगे और एक चम्मच दूध। ये इसलिए कर रहे हैं कि हमारे चीनी जो है उसका रंग जो है वाइट नहीं है। ऐसे करने से हमारी जो चाशनी बनेगी बिल्कुल एक साइनी बनेगी। तो फिर आप ये कर भी सकते हो, ऑप्शनल है। देखिए इसका कचरा साइड में आ जाता है, हम निकालेंगे। इसमें हम थोड़ा कार्डमम पाउडर ऐड करेंगे। हरी इलायची को क्रश कर लिया है मैंने अच्छे से। और इनका हमें एक तार की चाशनी नहीं रेडी करना है, हमें बस चिपचिपा रखना है, इस बात का ध्यान रखें। बहुत पतली नहीं होनी चाहिए, बहुत थिक नहीं होनी चाहिए। गैस को करेंगे ऑफ। अब हम इसमें दो टीस्पून आटा डालेंगे। आटा हमें ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ दो छोटा चम्मच। और इसमें हमें एक पिंच बेकिंग सोडा और एक पिंच बेकिंग पाउडर डालना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल या घी डालेंगे, घी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। इसमें एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे, ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा अधिक भी ले सकते हैं। और इसका बिल्कुल एक स्मूथ डो रेडी करना है। अच्छे से इन्हें नीट करने के बाद हम इनको छोटे छोटे लोइयों में तोड़ लेंगे और एक रसगुल्ला का शेप देंगे।
बहुत अच्छे से इन्हें सॉफ्ट करके हमें बनाना है। इन्हें प्रेस करते हुए हमें सॉफ्ट करके गोल शेप देना है, इस बात का ध्यान रखें। ये देखिए रसगुल्ला हमारा रेडी है। गैस को करेंगे मीडियम फ्लेम पे, हाई टू मीडियम फ्लेम। इसे हमें कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है गोल्डन होने तक। आप चाहो तो इन्हें डार्क होने पर भी निकाल सकते हो और चाहो तो इन्हें पहले भी निकाल सकते हो। गैस को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे नहीं करना है, हमें मीडियम फ्लेम पे करना है। बहुत अच्छे से इन्हें फ्राई करना है। देखिए फ्राई हो चुका है। अब इनको हम एकदम खौलते हुए चाशनी में डालेंगे। चाशनी हमारा ठंडा रहेगा तो फिर ये हमारा gulab jamun फूलेगा नहीं, तो इस बात का ध्यान रखें कि चाशनी हमारा बिल्कुल गर्म होना चाहिए। अगर कभी आप ऐसे ही भी डाल देते हो तो चाशनी को फिर गर्म करने के लिए रख सकते हो गैस पे। आपको मेरी recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें। आपका एक एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत मैटर करता है, तो प्लीज़ कर लीजिए। इन्हें आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे। देखिए हमारा gulab jamun बिल्कुल रेडी है। अब इनका हम करेंगे सर्व। वाओ! और वीडियो को एक शेयर ज़रूर करिए। मिलते एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Thank you, take care.